ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों आइए सुनते हैं अग्नि पुराण की कथा, जिसमें हम सुनेंगे अग्नि पुराण के पचासवें अध्याय की कथा, जिसमें हम वर्णन करेंगे चंडी आदि देवी देवताओं की प्रतिमाओं के लक्षण। श्री भगवान बोले, चंडी बीस भुजाओं से विभूषित होती हैं। वह अपने दाहिने हाथों में शूल, खड़ग, शक्ति, चक्र, पास, खेट, आयुध, अभय, डमरू और शक्ति धारण करती हैं। बाएं हाथों में नाग, पास, खेटक, कुठार, अंकुश, पास, घंटा, आयुध, गदा, दर्पण और मुदगल लिए रहती हैं। अथवा चंडी की प्रतिमा दस भुजाओं से युक्त होनी चाहिए। उसके चरणों के नीचे कटे हुए मस्तक वाला महिष हो, उसका मस्तक अलग गिरा हुआ हो, वह हाथों में शस्त्र उठाए हो, उसकी ग्रीवा से एक पुरुष प्रकट हुआ हो जो अत्यंत कुपित हो, उसके हाथ में शूल हो, वह मुंह से रक्त उगल रहा हो, उसके गले की माला, सिर के बाल और दोनों नेत्र लाल दिखाई देते हों, देवी का वाहन सिंह उसके रक्त का आस्वादन कर रहा हो, उस महिषासुर के गले में खूब कसकर पास बांधा गया हो, देवी का दाहिना पैर सिंह पर और बाएं पैर नीचे महिषासुर के शरीर पर हो। ये चंडी देवी त्रिनेत्र धारिणी हैं तथा शास्त्रों से संपन्न रहकर शत्रुओं का मर्दन करने वाली हैं। नव कमलात्मक पीठ पर दुर्गा की प्रतिमा में उनकी पूजा करनी चाहिए। पहले कमल के नौ दलों में तथा मध्यवर्तनी कर्णिका में इंद्र आदि दिक्पालों की तथा नौ तत्वात्मिका शक्तियों के साथ दुर्गा की पूजा करें। दुर्गा जी की एक प्रतिमा अठारह भुजाओं की होती है। वह दाहिने हाथ के भागों में मुंड, खेटक, दर्पण, तर्जनी, धनुष, ध्वज, डमरू, ढाल और पास धारण करती हैं तथा वाम भाग की भुजाओं में शक्ति, मुदगर, शूल, वज्र, खड़क, अंकुश, बाण, चक्र और शलाका लिए रहती हैं। सोलह बाहों वाली दुर्गा की प्रतिमा भी इन्हीं आयुधों से युक्त होती है। अठारह में से दो भुजाओं तथा डमरू और तर्जनी इन दो आयुधों को छोड़कर शेष सोलह हाथ उन पूर्वोक्त आयुधों से ही संपन्न होते हैं। रुद्रचंडा आदि नौ दुर्गाएं इस प्रकार हैं। रुद्रचंडा, प्रचंडा, चंडोग्रा, चंडनायिका, चंडा, चंडवती, चंडरूपा और अति चंडिका ये पूर्वादि आठ दिशाओं में पूजित होती हैं तथा नवी उग्र चंडा मध्य भाग में स्थापित एवं पूजित होती है। रुद्र चंडा आदि आठ देवियों की अंग कांति क्रमशः गोरोचना के सदृश पीली, अरुण वर्णा, काली, नीली, शुक्ल वर्णा, धूम्र वर्णा, पीत वर्णा और श्वेत वर्णा हैं। ये सब की सब सिंह वाहिनी हैं। महिषासुर के कंठ से प्रकट हुआ जो पुरुष है वह शस्त्रधारी है और ये पूर्वोक्त देवियां अपनी मुट्ठी में उसका केस पकड़े रहती हैं। ये नौ दुर्गाएं आलीड़ा आकृति की होनी चाहिए। पुत्र पौत्र आदि की वृद्धि के लिए इनकी स्थापना एवं पूजा करनी उचित है। गौरी ही चंडिका आदि देवियों के रूप में पूजित होती है। वे ही हाथों में कुंडी, अक्षय माला, गदा और अग्नि धारण करके रंबा कहलाती हैं। वे ही वन में सिद्धा कही गई हैं। सिद्धावस्था में वे अग्नि से रहित होती हैं। ललिता भी वे ही हैं। उनका परिचय इस प्रकार है। उनके एक बाएं हाथ में गर्दन सहित मुंड है और दूसरे में दर्पण। दाहिने हाथ में फलांजलि है और उससे ऊपर के हाथ में सौभाग्य की मुद्रा। लक्ष्मी के दाएं हाथ में कमल और बाएं हाथ में श्रीफल होता है। सरस्वती के दो हाथों में पुस्तक और अक्षय माला शोभा पाती है और शेष दो हाथों में वे वीणा धारण करती हैं। गंगा जी की अंग कांति श्वेत है, वे मकर पर आरूढ़ हैं। उनके एक हाथ में कलश है और दूसरे में कमल। यमुना देवी कछुए पर आरूढ़ हैं। उनके दोनों हाथों में कलश है और वे श्याम वर्णा हैं। इसी रूप में इनकी पूजा होती है। तुम्बरु की प्रतिमा वीणा सहित होनी चाहिए। उनकी अंग कांति श्वेत है। शूलपाणि शंकर वृषभ पर आरूढ़ हो मातृकाओं के आगे आगे चलते हैं। ब्रह्मा जी की प्रिया सावित्री गौर वर्णा एवं चतुर्मुखी हैं। उनके दाहिने हाथों में अक्षयमाला और स्त्रुक शोभा पाते हैं और बाएं हाथों में वे कुंड एवं अक्षय पात्र लिए रहती हैं। उनका वाहन हंस है। शंकर प्रिया पार्वती वृषभ पर आरूढ़ होती हैं। उनके दाहिने हाथों में धनुष बाण और बाएं हाथों में चक्र धनुष शोभित होते हैं। कौमारी शक्ति मोर पर आरूढ़ होती है। उसकी अंग कांति लाल है। उसके दो हाथ हैं और वह अपने हाथों में शक्ति धारण करती हैं। लक्ष्मी वैष्णवी शक्ति अपने दाएं हाथ में चक्र और शंख धारण करती हैं तथा बाएं हाथों में गदा एवं कमल लिए रहती हैं। बाराही शक्ति भैंसे पर आरूढ़ होती हैं। उसके हाथ दंड, शंख, चक्र और गदा से सुशोभित होते हैं। ऐन्द्री शक्ति ऐरावत हाथी पर आरूढ़ होती है। उसके सहस्त्र नेत्र हैं तथा उसके हाथों में वज्र शोभा पाता है। ऐन्द्री देवी पूजित होने पर सिद्धि प्रदान करने वाली हैं। चामुंडा की आंखें वृक्ष के खोखले की भांति गहरी होती हैं। उनका शरीर मांस रहित कंकाल दिखाई देता है। उनके तीन नेत्र हैं। मांसहीन शरीर में अस्थियां मात्र ही सार हैं।
केस ऊपर की ओर उठे हुए हैं, पेट सटा हुआ है। वे हाथी का चमड़ा पहनती हैं। उनके बाएं हाथों में कपाल और पट्टे हैं तथा दाएं हाथों में शूल और कटार। वे सब पर आरूढ़ होती और हड्डियों के गहनों से अपने शरीर को विभूषित करती हैं। विनायक गणेश की आकृति मनुष्य के समान है, किंतु उनका पेट बहुत बड़ा है, मुख हाथी के समान है और सूंड लंबी है। वे यज्ञोपवीत धारण करते हैं। उनके मुख की चौड़ाई सात कला है और सूंड की लंबाई छत्तीस अंगुल। उनकी नाड़ी गर्दन के ऊपर की हड्डी बारह कला विस्तृत और गर्दन डेढ़ कला ऊंची होती है। उनके कंठ भाग की लंबाई छत्तीस अंगुल है और गुह भाग का घेरा डेढ़ अंगुल। नाभि और उरु का विस्तार बारह अंगुल है। जांघों और पैरों का भी यही माप है। वे दाहिने हाथों में गज दंत और फरसा धारण करते हैं तथा बाएं हाथों में लड्डू एवं उत्पल लिए रहते हैं। स्कंद स्वामी मयूर पर आरूढ़ हैं। उनके उभय पार्श्व में सुमुखी और बिडालाक्षी मातृका तथा शाख और विशाख अनुज खड़े हैं। उनके दो भुजाएं हैं। वे बाल रूपधारी हैं। उनके दाहिने हाथ में शक्ति शोभा पाती है और बाएं हाथ में कुंकुट। उनके एक या छह मुख बनाने चाहिए। गांव में उनके अर्चा विग्रह को छह अथवा बारह भुजाओं से युक्त बनाना चाहिए, परंतु वन में यदि उनकी मूर्ति स्थापित करनी हो तो उनके दो ही भुजाएं बनानी चाहिए। कुमारी शक्ति की छहों दाहिनी भुजाओं में शक्ति, बाण, पास, खड़ग, गदा और तर्जनी मुद्रा ये अस्त्र रहने चाहिए और छह बाएं हाथों में मोर पंख, धनुष, खेट, पताका, अभय मुद्रा तथा कुकुट होने चाहिए। रुद्र चर्चिका देवी हाथी के चर्म धारण करती हैं। उनके मुख और एक पैर ऊपर की ओर उठे हैं और बाएं दाएं हाथों में क्रमशः कपाल, तरकरी, शूल और पास धारण करती हैं। वे ही देवी अष्टभुजा के रूप में भी पूजित होती हैं। मुंडमाला और डमरू से युक्त होने पर वे ही रुद्र चामुंडा कही गई हैं। वे नृत्य करती हैं, इसलिए नाटेश्वरी कहलाती हैं। ये ही आसन पर बैठे हुए चतुर्मुखी महालक्ष्मी की तामसी मूर्ति कही गई हैं, जो अपने हाथों में पड़े हुए मनुष्यों, घोड़ों, भैंसों और हाथियों को खा रही हैं। सिद्ध चामुंडा देवी के दस भुजाएं और तीन नेत्र हैं। ये दाहिने भाग के पांच हाथों में शस्त्र, खड़ग तथा तीन डमरू धारण करती हैं और बाएं भाग के हाथों में घंटा, खेटक, खड़वांग, त्रिशूल और ढाल लिए रहती हैं। सिद्ध योगेश्वरी देवी संपूर्ण सिद्धि प्रदान करने वाली हैं।
इन्हीं देवी की स्वरूप भूता एक दूसरी शक्ति है, जिनकी अंग कांति अरुण है। ये अपने दो हाथों में पास और अंकुश धारण करती हैं तथा भैरवी नाम से विख्यात हैं। रूप विद्या देवी बारह भुजाओं से युक्त कही गई हैं। ये सब की सब शमशान भूमि में प्रकट होने वाली तथा भयंकर हैं। इन आठों देवियों को अम्बाष्टक कहते हैं। क्षमा देवी शिलाओं, श्रृंखलाओं से आवृत हैं। वे एक बूढ़ी स्त्री के रूप में स्थित हैं। उनके दो भुजाएं हैं, मुंह खुला हुआ है, दांत निकले हुए हैं तथा ये धरती पर घुटनों और हाथ का सहारा लेकर बैठी हैं। इनके द्वारा उपासकों का कल्याण होता है। यक्षिणियों की आंखें स्तंभ एक टक देखने वाली और बड़ी होती हैं। शाकनियां वक्र दृष्टि से देखने वाली होती हैं। अप्सराएं सदा ही अत्यंत रमणीय एवं सुंदर रूप वाली हुआ करती हैं। इनकी आंखें भूरी होती हैं। भगवान शंकर के द्वारपाल नंदीश्वर एक हाथ में अक्षयमाला और दूसरे में त्रिशूल लिए रहते हैं। महाकाल के एक हाथ में तलवार, दूसरे में कटा हुआ सिर, तीसरे में शूल और चौथे में खेट होना चाहिए। श्रृंगी का शरीर कृश होता है। वे नृत्य की मुद्रा में देखे जाते हैं। उनका मस्तक कुष्मांड के समान स्थूल और गंजा होता है। वीरभद्र आदि गण हाथी और गाय के समान कान और मुख वाले होते हैं। घंटा कर्ण के अठारह भुजाएं होती हैं। वे पाप और रोग का विनाश करने वाले हैं। वे बाएं भाग के आठ हाथों में वज्र, खड़क, दंड, चक्र, बाण, मुसल, अंकुश और मुदगर तथा दाएं भाग के आठ हाथों में तर्जनी, खेट, शक्ति, मुंड, पास, धनुष, घंटा और कुठार धारण करते हैं। शेष दो हाथों में त्रिशूल लिए रहते हैं। घंटा की माला से अलंकृत देवी घंटा कर्ण विस्फोटक, फोड़े, फुंसी एवं चेचक आदि का निवारण करने वाली हैं। बोलो अग्नि पुराण की जय, बोलो विष्णु भगवान की जय।